हेलो दूस्तों स्टड़ी गरू चैनल पर आपका स्वागत है जी के जॉप्स और एक्जाम से रिलेटेट सबी अपडेट हम समय समय पर आपको देते रहते हैं तो इसलिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे सबी अपडेट आपको समय समय पर मिलते रहें तो यहाँ पर जो बड़ी खुसकवरी है टॉल्ट वाले चात्रों के लिए तो वो यह है कि जो आपके एक्जाम है वो कैंसल हो सकते हैं जैसा कि इस खबर में दिया गया है इस पश्ट तौर पर तो इसको हम जान लेते हैं यहां पर लिखा गया है चापश्य पश्ट तौर पर यहां पर देख सकतें MP Board 12 की परिक्षा तारीक बदल सकती है तो यह क्या कारण है कि इसकी जो परिक्षा तारीक है वो बदल सकती है तो इसका यह मुख के कारण है यहाँ पर बोपाल मादमिक सिक्षा मंडल मदप्रदेश बोपाल दौरा यहाँ पर आयो जे तो जो बारवी की हर सेकेंडी परिक्ष आकिल भारती ये बिद्यारती परिशान परिक्षां जो तारीक बदलने की मांग की है तियां पर ये बड़ी खबार है कि मत्वडेश की राजधानी बोपाल में A, B, B, P, आकिल भारती बिद्यारती ने परिशान मुकवन्त缸िरी सिरी सिवराज सिंग चोहान को ग्यापन देकर 9 जून से होने वाली बारवी की बोर्ट परिक्चा सेस परिक्चा को आगे बढ़ाने की मांग की गई है तो ग्यापन में लेका गया है कि कोरोना संक्रमन की स्थिति को देखते हुए चात्र और अभिभावकों का सुरक्चित महसूस कर रहे हैं इसलिए विद्यार्थियों की सुरक्चा के लिए आगामी तिति में परिक्चा का आयोजन किया जाए और स्टुटेंट जनरल प्रमोशन और पेरेंट्स तारीक बदलने की मांग कर रहे है तो यहाँ पर जो स्टुटेंट और पेरेंट्सों का जो मानना है वो भी हाँ पर लिखा गाया है तो जब से मद्प्रदेस बोर्ड ओप सेकेंड एजुकेशन में 12 एक्जाम की डेट आनाउंस की गई है तबी से 12 के स्टुटेंट सोसल मीडिया और अलग अलग तरीकों से लगतार जनरल प्रमोशन की मांग कर रहे हैं तो यहाँ पर कॉंग्रेस पार्डी के पिरदेस अदेक्सरी कमलात के बेटे एवं संसद नकुलनाज भी स्टुटेंट की मांग का समर्तन कर रहे हैं पिरदेस तारिक बदलने की मांग कर रहे हैं तो परिक्षा का कहना है कि नया सिक्षा सत्र जुलाई से शुरू हो या नवंबर से बच्चे लगा बच्चे मन लगाकर पढ़ाई तो परिक्षा के तीन महें महीने पहले ही करते हैं हो सकता है जो परिक्षा है वो केंसल कर दिजाएं लेकिन आप अपनी पढ़ाई को जारी रखें परिक्षा हो भी सकती हैं कैंसल हो सकती है कुछ हो सकता है और अगरी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रिस अबस्स्य कर दें